Realme ke Phone पे Always On Display Kaise Kare. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube Channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताने वाला हूँ Always On Display setting के बारे में, ठीक है। तो ज़्यादातर लोग दोस्तों ये सेटिंग करना नहीं आते, तो इस वीडियो को देखें, मैं आपको बताऊंगा एक बहुत ही अच्छा तरीका जिसके मदद से आप Always On Display set कर सकते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए bell icon को क्लिक करें। यदि आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक आपको मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों Always On Display setting करने के लिए आपको एक एप्लीकेशन चाहिए होगा, ए ओ ए डिस्प्ले, जो कि आपको प्ले स्टोर में मिल जाएगा, ठीक है। आइए मैं आपको सर्च करके बता देता हूँ यहाँ पे। तो आपको जाके टाइप करना है Always On Display। उसके बाद आपको सबसे ऊपर में मिल जाएगा ये एप्लीकेशन। तो ये एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है मोबाइल पे। उसके बाद कैसे सेट करना है, इसको ऑन कर देना है एंड then permission वगैरह अलाउ करना है, ठीक है। चार पांच परमिशन होगा, उसको अलाउ कर लेना है। उसके बाद सर्विस में जाके आपको ये बटन इनेबल कर देना है। जैसे इनेबल करोगे तो दोस्तों ए ओ एस सर्विसेज एक्टिव करके आपको ऑप्शन मिल जाएगा और उसके बाद सेट, ठीक है। अभी आप अपने फ़ोन को लॉक करें। लॉक करने के बाद दोस्तों आप अपने फ़ोन को एक बार प्रेस करके फ़ोन स्क्रीन को वेक कर दीजिए। उसके बाद आपको दिखाई देगा Always On Display किस तरीके से काम करते हैं, ठीक है। यहाँ पर आपको काफ़ी सारा सेटिंग मिल जाएगा, तो धीरे-धीरे यूज़ करना आप सीख जाओगे। तो इस तरीके से दोस्तों आप Always On Display set कर सकते हैं। क्योंकि दोस्तों यहाँ पर डिफ़ॉल्ट सेटिंग नहीं है, इसीलिए मैंने इस थर्ड पार्टी एप्लीकेशन को चुना है और ये एप्लीकेशन बढ़िया तरीके से काम करते हैं और बिल्कुल फ्री है, ठीक है। उसमें आप एच लाइटनिंग सेटिंग भी कर सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching.